आज हम बात करेंगे जब आप IGNOU का एग्ज़ाम देते हैं और एग्ज़ाम देने के बाद जब आपका रिज़ल्ट आता है तो इसमें कई बार ये होता है कि आप एक या फिर दो सब्जेक्ट में Fail हो जाते हैं। तो ऐसे में आप में से बहुत से स्टूडेंट का ये कहना है कि हम जिस भी सब्जेक्ट में Fail होते हैं तो जब हमारा फाइनल Marksheet आता है तो क्या Marksheet पर कहीं पर लिखा हुआ रहता है कि हम कौन कौन से सब्जेक्ट में Fail हो चुके हैं। तो आज मैं आपको इसी के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए कंप्लीट देखिए और IGNOU से रिलेटेड ऑथेंटिक और ऑफिशियल अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। जब आप IGNOU का एग्ज़ाम देते हैं, अगर इसमें आप किसी भी ईयर या फिर किसी भी सेमेस्टर में Fail हो जाते हैं, यानी कि आपका बैक आ जाता है, और जब फाइनल ईयर में या फिर फाइनल सेमेस्टर में आपका Marksheet आता है या फिर डिग्री आता है या फिर प्रोविजनल सर्टिफिकेट आता है तो उस पर कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ रहता है कि आप कौन कौन से सब्जेक्ट में Fail हो चुके हैं या फिर कौन से सब्जेक्ट में आपका बैक आ रखा है। जैसे कि यहाँ पर आप एक Marksheet देख सकते हैं, यहाँ पर बस सब्जेक्ट कोड लिखा हुआ रहता है, कोर्स का जो नाम है यानी कि जो टाइटल है वो लिखा हुआ रहता है, असाइनमेंट का नंबर लिखा हुआ रहता है, थ्योरी का नंबर लिखा हुआ रहता है, अगर प्रैक्टिकल रहता है तो उसका भी नंबर लिखा हुआ रहता है और यहाँ पर टोटल नंबर आपको बताया जाता है। इसके अलावा एक और Marksheet आप देख सकते हैं बैचलर ऑफ आर्ट्स का, इसमें भी सेम वही चीज़ें हैं, सब्जेक्ट कोड लिखा हुआ रहता है और नंबर आपको बताया जाता है कि आपके कौन से सब्जेक्ट में कितना नंबर आया है। कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ रहता है कि आप कौन से सब्जेक्ट में Fail हो चुके हैं। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात का जरूर पता होना चाहिए कि इस पर एक चीज़ लिखा हुआ रहता है तो इससे ये पता चल सकता है कि आपका एडमिशन कब हुआ है और आपका जो बैचलर डिग्री है, मास्टर डिग्री है, डिप्लोमा है या फिर सर्टिफिकेट है, इसको आपने कितने साल में कंप्लीट किया है। जैसे कि तीन साल का प्रोग्राम तीन साल में किया है या फिर नहीं, दो साल का प्रोग्राम दो साल में किया है या फिर नहीं, एक साल का डिप्लोमा एक साल में किया है या फिर नहीं, छः महीने का सर्टिफिकेट कोर्स छः महीने में किया है या फिर नहीं, कैसे पता लगा सकते हैं। तो देखिए, जो आपको Marksheet दिया जाता है तो इस पर पहले तो आपको बताया जाता है कि आपका एडमिशन कौन से साल में हुआ है और कौन से महीने में हुआ है, जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ रहता है। और उसके बाद यहाँ पर बताया जाता है टर्म एंड एग्जाम, इसमें आपको ये बताया जाता है कि जो आपका फाइनल ईयर है या फिर फाइनल सेमेस्टर है वो आपने कब कंप्लीट किया है। तो इन दोनों ही नंबरों से आप ये पता लगा सकते हैं कि आपका एडमिशन कब हुआ है और कितने साल में आपका जो डिग्री है, डिप्लोमा है या फिर सर्टिफिकेट है, इसको आपने कंप्लीट किया है। इसके अलावा ये भी Marksheet आप देख सकते हैं, इस पर भी सेम चीज़ें लिखा हुआ रहता है कि आपका एडमिशन कौन से महीने में और कौन से साल में हुआ है और कब आपने जो भी आपका डिग्री, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट है ये आपने कंप्लीट किया है। इसके अलावा जो आपको ओरिजिनल डिग्री दिया जाता है इस पर भी कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ रहता है कि आपका कौन कौन से सब्जेक्ट में बैक आ चुका है या फिर कौन से सब्जेक्ट में आप Fail हो चुके हैं। बस इस पर यह लिखा हुआ रहता है कि आपने कौन से टर्म एंड एग्जामिनेशन में अपना डिग्री, डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट कंप्लीट किया है। कहीं पर भी नहीं लिखा रहता है कि आप कौन कौन से सब्जेक्ट में Fail हो चुके हैं। तो उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से जो आपका कन्फ्यूजन था वो क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। और वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.